दोस्तों, यहाँ पर मैंने excel में पिक्चर इंसर्ट कराया है, जिसे मैं कोई excel में फिक्स करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ से रो की हाइट बढ़ाऊंगा और ऊपर से कॉलम की विड्थ बढ़ा लूँगा और यहाँ पर जो सेल है उसके बीच में मैं पिक्चर को छोड़ दूंगा। अब यहाँ पर मैं कॉलम की विड्थ बढ़ा रहा हूँ या फिर रो की हाइट, तो देखिए पिक्चर ऑटोमेटिकली एडजस्ट नहीं हो रहा है अकॉर्डिंग टू cell size. तो इस काम को कैसे किया जाता है, देखिए पिक्चर को मैंने डिलीट किया, इस सेल को मैंने सिलेक्ट कर लिया, इंसर्ट में गया, शेप्स ऑप्शन में हमें जाना है, रेक्टेंगल शेप को सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर ऑल्ट की दबाए रखना है और रेक्टेंगल शेप को कुछ इस तरह से यहाँ पर ड्रॉप कर देना है। अब यहाँ पर हमें शेप फिल में जाना है, यहाँ से आपको पिक्चर को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं चूज़ करूँगा फ्रॉम ए फाइल और यहाँ पर मेरे पास जो पिक्चर अवेलेबल है उसे मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा, यहाँ से मैं इंसर्ट करा लूँगा। तो देखिए पिक्चर इंसर्ट हो गया है। अब मैं यहाँ पर कॉलम की विड्थ बढ़ाऊंगा या फिर रो की हाइट बढ़ाऊंगा, तो देखिए पिक्चर ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो रहा है according to cell size. Thank you for watching.